Hello friends, welcome to your Study Mode 24/7। आज हम लोग Airforce Y Group 2021 का practice set नंबर 10 पढ़ने वाले हैं। और अगर आप लोग अभी तक practice set नंबर 1 से 9 तक कवर नहीं किया है तो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा, आप लोग वहां से देख सकते हैं। साथ ही साथ उसका पीडीएफ भी अवेलेबल है, तो पीडीएफ डाउनलोड करके आप लोग practice set लगाइएगा। और लास्ट में आप लोग ज़रूर बताइएगा कि practice set नंबर इस 10 में आप लोग कितना मार्क्स स्कोर किए हैं। और आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप लोग को ऐसा ही न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो देखिए, सबसे पहले कह रहा है read the following passage carefully and answer each of the question given below in the context of the passage. Passage को ध्यानपूर्वक पढ़िए और उसका सही सही जवाब दीजिए। तो पैसेज आप लोग पढ़िएगा और उसका आंसर बनाइएगा। हम सिर्फ क्वेश्चन पैसेज के जितने भी क्वेश्चन आंसर हैं वो आप लोग को हम लोग बताते चलेंगे, ठीक है। पैसेज पढ़ के एक एक लाइन अगर बताएंगे तो वीडियो लंबा हो जाएगा और पेचीदा हो जाएगा, तो देखने में मज़ा नहीं आएगा। तो आप लोग सिर्फ पैसेज पढ़िएगा और क्वेश्चन आंसर बनाइएगा। बाकी जितने भी बचे हुए क्वेश्चन रहेंगे raga या फिर इंग्लिश से जितने भी अदर क्वेश्चन रहेंगे वो आप लोग को पूरा सोल्यूशन दिया जाएगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन कह रहा है आर्टिफिशियल कोड्स आर दोज, तो इसका सही जवाब हो जाएगा which are developed for the specific purpose. तो ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब है, which are developed for the specific purpose, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what suggest a high level intelligence, तो इसका सही जवाब हो जाएंगे only A and B. Option number 4 इसका सही जवाब हो जाएंगे ओनली ए एंड बी, यानी the sense of self recognition या द कॉग्निटिव एबिलिटी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the silence regions of the brain, the silence regions of the brain, तो इसका सही जवाब हो जाएंगे have to links with sensory receptors, ठीक है। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब है, have to links with sensory receptors. Next question देखिए, in the silent regions of the brain, तो इसका सही जवाब हो जाएंगे sensory data are processed. Option number 1 इसका सही जवाब हो जाएंगे sensory data are processed. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन का रहा चेंज दी वॉइस, वॉइस में चेंज करिए, I must help the poor, I must help the poor. तो देखिए द पुअर है जो कि ऑब्जेक्ट है, तो सबसे पहले इसके हम लोग सब्जेक्ट बना लेंगे, तो क्या हो जाएगा the poor द पुअर, और देखिए मस्ट है तो क्या हो जाएगा? मस्ट बी, तो क्या हो जाएगा? द पुअर मस्ट बी। अब देखिए हेल्प है जो कि वी वन है, तो इसे हम लोग जब भी पैसिव वॉइस बनाते हैं तो इसे वी थ्री में चेंज कर देंगे। तो क्या हो जाएगा? The poor must be, help का वी थ्री क्या हो जाएगा? हेल्प्ड, हेल्प्ड। अब पैसिव वॉइस बनाते समय लास्ट में क्या लगता है? बाय। अब देखिए यहाँ सब्जेक्ट क्या था? आई, तो इसको हम लोग ऑब्जेक्ट बना देंगे। तो आई का पैसिव वॉइस में ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा? मी। तो क्या हो जाएगा इसका सही जवाब? The poor must be helped by me, यानी ऑप्शन नंबर दो इसका सही जवाब हो जाएगा, the poor must be helped by me. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Punctuate the following, punctuate the following करा जो सही लिखा हुआ है उसे चूज करिए। ठीक है, अब देखिए करा may God forgive the leader, may God forgive the leader. ठीक है, अब देखिए ये इस तरह से लिखाता है, इसमें इन्वर्टेड कॉमा या फिर ये इन्वर्टेड कॉमा नहीं होता है। ठीक है, जब भी ये लिखाएगा तो सिर्फ सिंपल वे में लिखाता है, may, may God forgive, may God forgive the leader. ठीक है, और लास्ट में इस तरह से साइन पड़ता है। तो ऑप्शन नंबर इसका चार सही जवाब है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है चेंज द नरेशन, नरेशन में बदलिए। He said I must go. ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा? ही सेड, देखिए क्या हो जाएगा? सी सेड। अब इन्वर्टेड कॉमा को हटाकर हम लोग क्या लगाएंगे? डैट लगाएंगे। तो क्या हो जाएगा? सी सेड डैट। अब देखिए आई है जो कि फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन किसके अनुसार चेंज होता है? फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है। तो आई का सब्जेक्ट क्या हो जाएगा? सी। तो क्या हो जाएगा? She said that, she, she, उसके बाद क्या है? उसके बाद क्या है? आई मस्ट गो है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? She must go, she must go. ठीक है, तो ऑप्शन नंबर इसका दो सही जवाब हो जाएगा, she said that she must go. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। रिमूव टू कह रहा है, remove to from the following, Ram is too active not to work. ठीक है, अब देखिए इसका क्या हो जाएगा? राम इज टू एक्टिव, तो सबसे पहले राम इज क्या हो जाएगा? राम इज टू को हटाकर क्या लगाते हैं? सो लगाते हैं। तो Ram is so active, so active. अब देखिए नॉट है, नॉट टू वर्क है, तो राम इज सो एक्टिव, उसके बाद क्या लगाते हैं? डैट लगाते हैं। तो Ram is so active that, उसके बाद क्या हो जाएगा? ही विल वर्क. क्या हो जाएगा? ही विल वर्क. राम इतना एक्टिव है, फुर्तीला है कि वह काम करेगा। तो इसका ऑप्शन नंबर चार सही जवाब हो जाएंगे, Ram is so active that he will work. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है spot the misspelled word, जो गलत लिखा हुआ है उसे चूज करिए, ठीक है। अब देखिए ये फिक्टिशियस का मीनिंग, ये फिक्टिशियस का मीनिंग ये सही लिखा हुआ है, ठीक है। ह्यूमिलिटी का मीनिंग ये भी सही लिखा हुआ है। सबमिशन का मीनिंग सबमिशन ये भी सही लिखा हुआ है। काउंटरफिट का मीनिंग ये गलत लिखा हुआ है, तो हमारा ऑप्शन वन सही है, वन है जो कि सही है। देखिए काउंटरफिट का मीनिंग सही कैसे होता है, देखिए ये इसमें लिखा हुआ है एफ आई ई टी, लेकिन ये सबसे पहले C O U N T E R, और देखिए एफ आई है, एफ ई होगा जिसमें सबसे पहले एफ ई आई टी, यहाँ आई बाद में आएगा, सबसे पहले ई आएगा, तो F E I T ये सही मीनिंग लिखा हुआ है। तो हम लोग को गलत चूज करने के लिए बोल रहा था, तो इसको ऑप्शन नंबर वन सही जवाब है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा choose appropriate synonyms for the given words, करा सैनोनिम्स इसमें चूज करिए, ठीक है। अवेट का सैनोनिम क्या होगा, तो अवेट का हिंदी क्या होता है, अवेट का हिंदी होता है शांत करना। अवेट का हिंदी क्या होता है, शांत करना, ये आप लोग लिख लीजिएगा। अवेट का हिंदी क्या होता है, शांत करना, ठीक है। अब देखिए आर्गुमेंट, आर्गुमेंट का हिंदी क्या होता है, बढ़ाना, तो ये तो होगा नहीं, आप लोग हिंदी लिखते जाइएगा। आर्गुमेंट का हिंदी क्या है, बढ़ाना। फिर उसके बाद इंटेंसिफाई, इंटेंसिफाई का हिंदी क्या होता है, तीव्र करना, तो तीव्र करना ये नहीं होगा, ठीक है। ये अगर अपोजिट अपेड का पूछता तो इंटेंसिफाई लगा सकते थे, लेकिन यहाँ हम लोग को साइनोनिम्स पूछ रहा है। सप्लीमेंट का हिंदी क्या होता है, परिशिष्ट। सप्लीमेंट का हिंदी क्या होता है, परिशिष्ट, ठीक है। और उसके बाद देखिए लिसन का हिंदी क्या होता है, लिसन का हिंदी होता है शांत करना या कम करना, शांत करना या कम करना। तो अवेट का सैनोनिम्स क्या हो जाएगा, लिसन, यानी ऑप्शन नंबर चार इसका सही जवाब है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कमोशन का साइनोनिम्स पूछ रहा है, तो कमोशन का हिंदी क्या होता है, हो हल्ला या शोरगुल। क्या होता है हिंदी इसका, शोरगुल होता है, ठीक है, हो हल्ला या शोरगुल। अब देखिए एक्साइटमेंट का हिंदी भी क्या होता है, हो हल्ला या शोरगुल, यानी कमोशन का साइनोनिम्स क्या हो जाएगा, एक्साइटमेंट, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन इसका सही जवाब है एक्साइटमेंट। अब देखिए काम का हिंदी क्या होता है, काम का हिंदी होता है शांत। अगर कमोशन का अपोजिट वर्ड पूछता तो काम आप लोग टिक आउट कर सकते हैं, ठीक है। क्यूटनेस का हिंदी क्या होता है, बैराग। क्यूटनेस का क्या हिंदी होता है, बैराग। बून का हिंदी क्या होता है, वरदान। तो ये हम लोग को कमोशन का साइनोनिम्स पूछ रहा है तो क्या होगा, एक्साइटमेंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा choose appropriate antonyms for the given words. Vigilant, vigilant का अपोजिट सब पूछ रहा है, तो देखिए विजिलेंट का हिंदी क्या होता है, सचेत या सावधान। क्या होता है हिंदी इसका, सचेत या सावधान, ठीक है।
अब देखिए इसका सचेत या सावधान का उल्टा शब्द क्या हो जाएगा? लापरवाह या असावधान। तो देखिएगा नेग्लिजेंट का मीनिंग क्या होता है? लापरवाह या असावधान। तो इसका सही जवाब हो जाएंगे ऑप्शन नंबर वन नेग्लिजेंट। अब देखिए इनअटेंटिव का मीनिंग क्या होता है? इनअटेंटिव का हिंदी होता है चौकस, यानी अगर विजिलेंट का सिनोनिम्स पूछेगा तो इनअटेंटिव आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद पर फंक्टरी का हिंदी क्या होता है? इसका हिंदी होता है असावधान। तो पर फंक्टरी का क्या हिंदी होता है? असावधान, ठीक है। अपोजिट अगर पूछेगा विजिलेंट का तो आप लोग परफंक्टरी लगा सकते हैं। केयरलेस का हिंदी क्या होगा? परवाह करना। तो विजिलेंट का अपोजिट सब पूछ रहा तो ये होगा निग्लिजेंट। सावधान का क्या हो जाएगा? असावधान, ठीक है, या लापरवाह, नेग्लिजेंट का मतलब होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। डिसडेन, डिसडेन का अपोजिट सब पूछ रहा है। तो डिसडेन मतलब क्या होता है? तिरस्कार करना या अवज्ञा करना। क्या होता है? आप लोग लिखते जाइएगा, तिरस्कार करना या अवज्ञा करना या अवहेलना करना, ठीक है, ठीक है, तिरस्कार करना या अवज्ञा करना या अवहेलना करना, ठीक है। अब देखिए लोथ का हिंदी क्या होता है? लोथ का हिंदी ये अनिच्छुक होता है, ठीक है, अनिच्छुक। अगर डिसडेन का सिनोनिम्स पूछता है तो लोथ आप लोग याद करके लिख सकते हैं, ठीक है। अप्रूव का हिंदी क्या होता है? स्वीकार करना या समर्थन करना, ठीक है। तो देखिए डिसडेन का मतलब क्या था? तिरस्कार करना या अवज्ञा करना या अवहेलना करना। तो डिसडेन का अपोजिट क्या हो जाएगा? अप्रूव। मतलब अप्रूव मतलब क्या होगा? स्वीकार करना या समर्थन करना। तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही जवाब है। अब देखिए इसका भी हिंदी जान लीजिए। स्कॉर्न का हिंदी क्या हो जाएगा? इसका हिंदी हो जाएगा घिन आना, ठीक है। डेमोलिश का हिंदी क्या हो जाएगा? ध्वस्त। इसका हिंदी क्या हो जाएगा? ध्वस्त, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। कह रहा था fourth estate means, fourth estate, fourth estate है जो कि क्या है? तो ये द प्रेस है। देखिएगा प्रेस को, पत्रकार को हम लोग चौथा स्तंभ मानते हैं, ठीक है। लोकतंत्र में पत्रकार को चौथा स्तंभ माना जाता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? The fourth estate means the press, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। A place where dead bodies are kept from postmortem, जहां मृत शरीर को पोस्टमार्टम के लिए रखा जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग मॉर्चुरी कहते हैं। मॉर्चुरी क्या कहते हैं? मॉर्चुरी कहते हैं, जिसे हम लोग हिंदी में शमशान गृह कहते हैं, जिसे हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं? शमशान गृह या मुर्दा घर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा खाली स्थान you come here I will teach you. ठीक है, कह रहा कि यदि आप यहाँ आएंगे तो मैं आपको जरूर पढ़ाऊंगा। तो यदि का हिंदी क्या हो जाएगा? इफ। तो यहाँ पे सही जवाब क्या होंगे? If. If you come here, यहाँ पे क्या फील होंगे? If you come here I will teach you, यदि आप यहाँ आएंगे तो आपको मैं जरूर पढ़ाऊंगा। तो सही जवाब क्या हो जाएंगे? ऑप्शन नंबर फोर इफ। चलिए next question, he wants nothing else खाली स्थान टू गो बेड। ठीक है, ही वांट्स नथिंग एल्स खाली स्थान है टू गो बेड। अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएंगे? ईट तो होगा नहीं, अभी तक ये होंगे नहीं। ठीक है, एज इफ, एज इफ भी नहीं होंगे, दाव भी नहीं होंगे, क्या हो जाएंगे? यहाँ पे हो जाएंगे बट। ठीक है, he wants nothing else but to go bed, तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही जवाब हो जाएंगे बट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ही इज अफेयर्ड खाली स्थान घोस्ट। अब देखिए वह घोस्ट से क्या हो गया? डर गया, वह घोस्ट के कारण डर गया, तो क्या हो जाएंगे? टू से नहीं होंगे, to he is afraid to ghost नहीं, वह घोस्ट से डर गया यानी भूत से वह डर गया नहीं, घोस्ट द्वारा डर गया नहीं, एट भी नहीं होंगे, क्या होंगे? He is afraid of ghost, वह घोस्ट के कारण यानी वह भूत के कारण डर गया। तो यहाँ पे क्या हो जाएंगे? फिल इन द ब्लैंक्स के जगह ऑफ, ऑप्शन नंबर वन इसका सही जवाब है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा ही हैज एसोसिएटेड हिमसेल्फ खाली स्थान द लायंस क्लब। अब कह रहा ही हैज एसोसिएटेड हिमसेल्फ, वह अपने आप को समर्पित किया, किसके साथ? किसके साथ? लायंस क्लब के साथ। तो जब भी वह समर्पित करेगा किसी के साथ तो क्या लगेंगे? विथ लगेंगे। तो ऑप्शन नंबर चार इसका सही जवाब हो जाएंगे, he has associated himself with the Lions Club. To four by इसमें से कोई ऑप्शन नहीं होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, he is addicted smoking, he is addicted खाली स्थान स्मोकिंग। तो देखिए एडिक्टेड लगा हुआ रहे, जब भी कुछ लत लगा रहता है स्मोकिंग का या फिर शराब का, तो क्या लगाते हैं? टू लगाते हैं। तो क्या हो जाएगा option number, he is addicted to smoking या he is addicted to to drink beer या वाइन। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही जवाब हो जाएंगे टू। ठीक है, चलिए इंग्लिश के बीस क्वेश्चन हम लोग कर लिए, अब हम लोग देखते हैं raga में जितने भी प्रश्न हैं उसका हम लोग सोल्यूशन करेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रीजनिंग एंड जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, राधा एवं सुधा की वर्तमान उम्रों का अनुपात कितना? सात अनुपात नौ है। पाँच वर्ष पूर्व उनकी उम्रों का अनुपात कितना? तीन अनुपात चार था। तो सुधा की वर्तमान उम्र क्या है? तो सबसे पहले राधा एवं राधा एवं सुधा का वर्तमान उम्र कितना है? सात है और नौ है। तो देखिए अनुपात है जब, तो उसमें हम लोग एक शामिल करेंगे तो कितना हो जाएगा? सात एक्स और नौ एक्स। ठीक है, अब देखिए कह रहा पाँच वर्ष पूर्व उनकी उम्रों का अनुपात। अब देखिए यहाँ रेशियो है तो क्या हो जाएंगे, बट्टा में, तो सात एक्स बटा नौ एक्स हो जाएंगे, ठीक है। पाँच वर्ष पूर्व कर रहा है तो पाँच वर्ष दोनों में माइनस करेंगे, पूर्व मतलब पहले यानी माइनस। पाँच वर्ष पूर्व उनकी उम्रों का अनुपात कितना था, तीन अनुपात चार, तो कितना हो जाएगा, तीन बट्टे चार हो जाएंगे, ठीक है। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो चार में कितना से गुना हो जाएंगे, सात एक्स माइनस फाइव से, और इधर तीन में कितना से गुना हो जाएंगे, नाइन एक्स माइनस फाइव से, ठीक है। देखिए चार में सात से गुना करिएगा तो अट्ठाईस एक्स और माइनस कितना हो जाएगा, चार पचे बीस, यानी माइनस बीस बराबर तीन में नौ से गुना करिएगा तो सत्ताईस एक्स और माइनस कितना हो जाएंगे, पंद्रह, कितना हो जाएंगे, माइनस पंद्रह। अब देखिए सत्ताईस एक्स को इस साइड उठा के लाइए तो अट्ठाईस एक्स माइनस कितना हो जाएंगे, सत्ताईस एक्स बराबर माइनस पंद्रह, और देखिए माइनस बीस है तो बराबर के दाएं साइड जाएगा तो ये प्लस बीस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अट्ठाईस में से सत्ताईस गया तो कितना, एक्स बराबर कितना हो जाएंगे, माइनस पंद्रह प्लस बीस, तो माइनस प्लस माइनस यानी पाँच साल, तो एक्स बराबर कितना हो जाएंगे, पाँच साल। तो पूछ रहा है कि सुधा की वर्तमान उम्र क्या है, तो सुधा का वर्तमान उम्र कितना माने थे, नौ एक्स, तो नौ एक्स नौ एक्स, तो नौ एक्स का मान कितना है, पाँच, तो नौ गुना पाँच करेंगे तो कितना हो जाएगा, पैंतालीस बरस। तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही जवाब है, पैंतालीस बरस। क्वेश्चन देखिए कह रहा है किसी संख्या के सत्तर प्रतिशत दूसरी संख्या के चार बटे पाँच के बराबर है, यदि दोनों संख्याओं का अंतर कितना है, सौ है, तो बड़ी संख्या पूछ रहा है, बड़ी संख्या क्या होंगे। तो मान लीजिए बड़ी संख्या कितना है, एक्स है, बड़ी संख्या कितना है, एक्स है, ठीक है। तो छोटी संख्या कितना हो जाएंगे, छोटी संख्या हो जाएंगे कितना, एक्स माइनस सौ, छोटी संख्या कितना हो जाएंगे, एक्स माइनस सौ। अब देखिए कह रहा है किसी संख्या का सत्तर प्रतिशत यानी बड़ी संख्या कितना माने एक्स, किसी संख्या का एक्स गुना कितना हो जाएंगे, सत्तर प्रतिशत, ठीक है। दूसरी संख्या के चार बटे पाँच के बराबर है, तो दूसरी संख्या कितना है, एक्स माइनस कितना है, सौ है, तो इसका कितना है, चार बटे पाँच, एक्स माइनस सौ का चार बटे पाँच, ठीक है। और दोनों क्या है, दोनों है जो कि बराबर है, तो दोनों को हम लोग बराबर कर दिए, ठीक है। अब देखिए एक शून्य से एक शून्य कैंसिल हो जाएगा, तो कितना बचेगा, सात एक्स बटे दस। अब देखिए एक्स में चार बटे पाँच से गुना करिएगा तो कितना हो जाएगा, फोर एक्स बटे फाइव, फिर माइनस सौ में माइनस सौ में चार बटे पाँच से गुना करिएगा तो कितना हो जाएंगे, पाँच से बीस बार, बीस चौको अस्सी, यानी देखिए सात एक्स बटे दस, ये ये प्लस में है तो इसको ये साइड लाइएगा तो ये माइनस में हो जाएगा, तो सात एक्स बटे दस माइनस फोर एक्स बटे फाइव बराबर कितना हो जाएंगे, बीस चौको अस्सी। अब इसका एलसीएम लीजिएगा तो कितना, दस, तो यहाँ कितना हो जाएंगे, सात एक्स और माइनस देखिए पाँच दूना दस, चार दूना आठ, सात एक्स माइनस आठ एक्स बराबर कितना हो जाएंगे, माइनस अस्सी, ठीक है। यहाँ माइनस था तो यहाँ माइनस अस्सी कर दिया, ठीक है। अब देखिए सात में से आठ गया माइनस एक्स, माइनस एक्स बट्टे दस बराबर कितना हो जाएगा? माइनस अस्सी। तो माइनस से माइनस क्या हो जाएँगे? कैंसिल। और ये दस गुना अस्सी क्या हो जाएँगे? क्रॉस मल्टीप्लाई। तो एक्स का मान कितना आ गया? एक्स का मान आप लोग को आ गया आठ सौ। इसका सही जवाब हो जाएँगे आठ सौ। हम लोग को बड़ी संख्या पूछ रहा था, बड़ी संख्या कितना माने है? एक्स। तो एक्स का मान कितना है? आठ सौ। अगर छोटी संख्या पूछता है तो छोटी संख्या कितना माने थे? एक्स माइनस सौ, यानी आठ सौ माइनस सौ करेंगे तो कितना हो जाएगा? सात सौ। अगर छोटी संख्या पूछता तो सात सौ आंसर आते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा दो अंकों वाली संख्या के दो बटे तीन के अनुपात में है और अंकों का स्थान अदल बदल करने से प्राप्त संख्या मूल संख्या से कितना? सत्ताईस बड़ी है। मूल संख्या क्या है? तो हम लोग मान लेंगे कि इकाई अंक कितना? इकाई अंक थ्री एक्स है। इकाई अंक इकाई अंक कितना है? इकाई अंक थ्री एक्स है। ठीक है, इकाई अंक थ्री एक्स है। और दहाई कितना हो जाएँगे? दहाई अंक कितना? टू एक्स मान लिए। ठीक है, अब कह रहा तो मूल संख्या क्या हो जाएँगे? एक दो अंकों वाली संख्या के दो अनुपात तीन के अनुपात में है। अब देखिए तो मूल संख्या क्या हो जाएँगे? मूल संख्या देखिए दहाई, यानी दहाई मतलब दस से गुना होंगे, तो कितना हो जाएँगे? दस इंटू टू एक्स और प्लस कितना? प्लस कितना हो जाएँगे? थ्री एक्स, थ्री एक्स तो कितना हो जाएँगे? दस दूना बीस और बीस तीन तेईस एक्स, टोटल तेईस एक्स, तेईस एक्स हो जाएँगे। ठीक है, आप कह रहा है अंकों का स्थान बदल करने पर प्राप्त संख्या मूल संख्या से कितना? सत्ताईस बड़ी है। अब इसको अगर हम लोग अदल बदल कर दें, यानी दहाई टू एक्स था तो अब अब लोग अब इस बार इकाई को टू एक्स और दहाई को थ्री एक्स मान लेंगे। तो स्थान बदलने पर क्या हो जाएँगे? जो इकाई थ्री एक्स है वो दहाई हो जाएँगे, तो दहाई मतलब तीन से गुना हो जाएँगे, तो दस इंटू थ्री एक्स, और जो दहाई थे टू एक्स उसको हम लोग इकाई कर दिए तो सिर्फ इकाई रह जाएगा, तो कितना हो जाएगा? दस तीन तीस एक्स और प्लस कितना हो जाएँगे? टू एक्स, यानी बत्तीस एक्स। ठीक है, अब कह रहा है इन दोनों का अंतर, इन दोनों का अंतर कितना है? सत्ताईस है। ये दोनों हैं जो कि इनका अंतर कितना है? सत्ताईस एक्स। तो क्या करेंगे? बत्तीस एक्स माइनस तेईस एक्स बराबर कितना हो जाएँगे? सत्ताईस। तो बत्तीस में से तेईस जाएँगे तो कितना हो जाएँगे? नौ, नौ एक्स बराबर सत्ताईस, तो नौ तीन सत्ताईस। एक्स का मान कितना है? तीन आया। तो पूछ रहा है मूल संख्या, मूल संख्या क्या है? तो मूल संख्या कितना आया था? मूल संख्या आया था तेईस एक्स। तो तेईस गुना क्या करेंगे? तेईस गुना एक्स का मान कितना है? तीन। एक्स का मान कितना है? तीन। तो तेईस गुना तीन यानी तेईस दिया उनहत्तर, तेईस दिया उनहत्तर। तो देखिए ये ऑप्शन में नहीं है, तो ऑप्शन नंबर चार इसका सही जवाब हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन कह रहा तीन लीटर नमक के दस प्रतिशत घोल में पानी की कितनी मात्रा मिलाया जाए ताकि नमक का घोल पाँच प्रतिशत बन जाए। तो देखिए सबसे पहले तीन लीटर घोल है, उसमें हम लोग पानी की मात्रा निकालेंगे। तो क्या लिखेंगे? घोल में पानी की मात्रा, घोल में पानी की मात्रा, ठीक है। अब देखिए टोटल कितना है, तीन लीटर घोल है। तीन लीटर घोल में कितना, दस प्रतिशत घोल में पानी की कितनी मात्रा है, तो दस प्रतिशत घोल में पानी की मात्रा पूछ रहा है। तो दस प्रतिशत में कितना शेष बच गया, नब्बे, तो नब्बे बटा कितना कर देंगे, सौ, तो एक शून्य से एक शून्य कट जाएगा, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस बटे दस यानी दो पॉइंट सेवन लीटर है जो कि ये पानी है, ठीक है। अब नमक की मात्रा कितना हो गया, तीन लीटर घोल है जिसमें से दो पॉइंट सात लीटर पानी है, तो नमक की मात्रा कितना हो जाएगा, तो नमक की मात्रा हो जाएंगे थ्री माइनस दो पॉइंट सेवन लीटर यानी जीरो पॉइंट थ्री लीटर है जो कि इसमें नमक है, ठीक है। तो पूछ रहा है कि कितना घोल मिलाया जाए ताकि नमक का घोल पाँच प्रतिशत बन जाए। तो देखिए अब नए घोल की मात्रा यदि हम लोग एक्स मान लें, नए घोल की मात्रा कितना मान लेंगे, एक्स, तो एक्स का कितना कह रहा है, कितना घोल मिलाया जाए, नमक का घोल पाँच प्रतिशत बन जाए, तो एक्स का कितना करेंगे, पाँच प्रतिशत, एक्स का पाँच प्रतिशत बराबर कितना, नमक का घोल हम लोग को लास्ट में कितना आया, शेष नमक का घोल जीरो पॉइंट थ्री, तो एक्स का पाँच प्रतिशत बराबर कितना कर देंगे, जीरो पॉइंट थ्री कर देंगे, ठीक है। अब देखिए प्रतिशत है तो बटा में क्या हो जाएंगे, सौ हो जाएंगे, और इधर कितना हो जाएंगे, तीन बटे दस, ठीक है, ये पॉइंट हटकर तो दस दहियों सौ, ठीक है। अब देखिए कितना हो जाएंगे, दस दिए पाँच दूना दस, यानी एक्स बराबर कितना हो जाएंगे, छः लीटर, एक्स बराबर कितना हो जाएंगे, छः लीटर है जो कि नमक का घोल निकला, छः लीटर क्या है, नमक का घोल। तो पानी कितना मिलाएगा, तीन लीटर नमक के घोल में, तीन लीटर नमक के घोल में कितना पानी मिलाएगा, पानी मिलाया गया टोटल छः लीटर माइनस कितना, तीन लीटर, तो टोटल कितना हो जाएंगे, तीन लीटर, यानी तीन लीटर इसका सही जवाब है, ऑप्शन नंबर तीन इसका सही जवाब है, ठीक है, कि तीन लीटर अगर नमक का घोल मिलाया जाए तो वो पाँच प्रतिशत बन जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा हल करें, इसे हल करना, ठीक है। आप देखिए कितना लिखा हुआ है, नौ प्लस इसे सबसे पहले नीचे से हल करते चलना है, क्या चीज़, नीचे से हल करते चलना है, यानी नीचे से ऊपर की ओर जाना है, ठीक है। तो नौ प्लस कितना है, वन प्लस वन बटे, देखिए सात में छः से सात बटे वन है यहाँ, ठीक है, यहाँ कुछ नहीं तो वन है, तो सात एक छः कैल्शियम एक, तो कितना हो जाएगा, सात छः बयालीस, बयालीस एक तैंतालीस, तो वन बटे कितना हो जाएंगे, तैंतालीस बटे छः, यहाँ पे डिवाइड का चिन्ह है, ठीक है। अब देखिए नौ प्लस वन बटे, अब देखिए वन प्लस वन भागा तैंतालीस बटे छः, तो भागा है तो इसे गुना में कर देंगे तो कितना हो जाएगा, छः बटे तैंतालीस, ठीक है। अब देखिए यहाँ कुछ नहीं तो कितना है, वन, यानी वन तैंतालीस का एलसीएम कितना हो जाएगा, तैंतालीस हो जाएगा। तो देखिए कितना हो जाएगा, नौ प्लस वन बटे तैंतालीस प्लस छः कितना हो जाएगा, उनचास, यानी वन बटे उनचास बटे तैंतालीस, ठीक है। अब देखिए यहाँ फिर से भागा आ गया, तो भागा को हम लोग गुना में चेंज करेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ प्लस देखिए वन बटे उनचास बटे तैंतालीस है तो कितना हो जाएगा? तैंतालीस बटे उनचास। अब देखिए उनचास में नौ से गुना करिएगा तो कितना हो जाएंगे? चार सौ इकतालीस। कितना हो जाएंगे? चार सौ इकतालीस और प्लस कितना? तैंतालीस और बट्टे में कितना है? उनचास। तो चार सौ इकतालीस प्लस तैंतालीस करिएगा तो कितना ऐड हो जाएंगे? इसको ऐड करिएगा तो लगभग कितना हो जाएंगे? तीन एक चार, चार चार आठ और चार सौ चार सौ चौरासी बटे उनचास। इसको अगर फैक्टर तोड़िएगा तो लगभग में कितना आ जाएंगे? नौ पूर्णांक तैंतालीस बटे उनचास, जो कि ऑप्शन में नहीं है। तो इसका सही जवाब हो जाएंगे इनमें से कोई नहीं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है टू के पावर के बराबर एक्स तथा टू के पावर के माइनस थ्री बराबर बाई हो तो एक्स बटे बाई के मान निकालिए। तो एक्स बटे बाई का मान निकालना है, तो एक्स का मान कितना है? टू के पावर के, तो टू के पावर के लिख देंगे। बाई का मान कितना है? टू के पावर के माइनस थ्री, तो के माइनस थ्री कर दिया। अब देखिए ये ए, ए के पावर एम बटे बी के पावर एम है, तो इसका फार्मूला होता है ए के पावर एम बटे बी के पावर एन हो तो ए का पावर क्या हो जाएगा? ए माइनस एन हो जाएगा। तो टू के पावर कितना हो जाएगा? के, और माइनस में क्या हो जाएंगे? के माइनस थ्री। ठीक है, अब देखिए टू के पावर कितना हो जाएंगे? के माइनस को माइनस प्लस क्या हो जाएंगे? माइनस के, माइनस माइनस क्या हो जाएंगे? प्लस, तो प्लस थ्री हो जाएंगे। ठीक है, ठीक है, अब देखिए यहाँ सॉरी यहाँ टू के पावर के प्लस थ्री था, ठीक है, तो यहाँ प्लस थ्री है तो यहाँ पे क्या हो जाएंगे? माइनस थ्री हो जाएंगे। ठीक है, अब देखिए के से के क्या हो जाएंगे? कैंसिल हो जाएंगे, तो टू के पावर कितना हो जाएंगे? माइनस थ्री। अब देखिए इसे माइनस थ्री पावर को प्लस में करने के लिए क्या करेंगे? वन बटा टू के पावर कितना कर देंगे? थ्री कर देंगे। तो वन बटा टू के पावर थ्री करेंगे तो कितना हो जाएगा? दो का क्यू, यानी दो दूना चार दूना आठ, यानी वन बटे आठ। इसका ऑप्शन नंबर वन सही जवाब हो जाएंगे वन बटे आठ। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। यहाँ टू के पावर के माइनस थ्री नहीं, यहाँ पे प्लस है। ठीक है, ये आप लोग सुधार लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। रंजन एक पुरानी मोटरसाइकिल सत्रह हज़ार रुपये में खरीदी, उसने इसकी मरम्मत पर इकतीस सौ खर्च किए। पंद्रह प्रतिशत लाभ के लिए वह मोटरसाइकिल के कितने रुपये में बेचना चाहिए, यानी एस पी विक्रय मूल्य निकालने के लिए बोल रहा है। ठीक है, अब देखिए टोटल सीपी क्या होंगे, टोटल सीपी क्या हो जाएंगे? टोटल सीपी यानी टोटल क्रय मूल्य कितना हो जाएंगे? सत्रह हज़ार रुपये में खरीदा, ठीक है, और प्लस इकतीस सौ रुपया और मरम्मत में लगा, इकतीस सौ रुपया और मरम्मत में लगा तो टोटल सीपी कितना हो जाएंगे? बीस हज़ार एक सौ। ठीक है, टोटल को ऐड कर दीजिए तो बीस हज़ार एक सौ टोटल सीपी आएंगे। अब अगर पंद्रह प्रतिशत लाभ के लिए वैसे कितने रुपये में बेचे बेचना चाहिए, यानी विक्रय मूल्य निकालने के लिए कह रहा, तो एस पी बराबर क्या हो जाएगा? C P into C P इंटू वन प्लस कितना, पंद्रह प्रतिशत का लाभ है तो वन प्लस पंद्रह बट्टे सौ, ठीक है। अब देखिए बीस हज़ार एक सौ गुना सौ, वन प्लस पंद्रह बटे सौ, तो कितना हो जाएगा एक सौ पंद्रह बटे सौ, ठीक है। अब दो शून्य से दो शून्य कट गए तो बीस दो सौ एक में पंद्रह से गुना करिएगा, दो सौ एक में एक सौ पंद्रह से गुना करिएगा तो कितना आ जाएंगे तेईस हज़ार ग्यारह सौ पंद्रह रुपया, तेईस हज़ार एक सौ पंद्रह रुपया, यानी ऑप्शन नंबर दो इसका सही जवाब है, तेईस हज़ार एक सौ पंद्रह रुपये इसका विक्रय मूल्य आ जाएंगे, ठीक है। तो ये आंसर हो गया हम लोग को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा एक शहर की जनसंख्या, एक शहर की जनसंख्या चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से बढ़ती है, उसकी वर्तमान जनसंख्या इकतीस हज़ार दो सौ पचास है, तो तीन वर्ष बाद इसकी जनसंख्या क्या होगी। देखिएगा तीन वर्ष बाद पूछ रहा है, तो तीन वर्ष बाद इसकी जनसंख्या कितनी होगी, तो क्या हो जाएंगे टोटल जनसंख्या कितना है अभी इकतीस हज़ार दो सौ पचास और इंटू कितना, हर वर्ष कितना बढ़ता है चार प्रतिशत, तो कितना कर देंगे चार बटे सौ, और कितना, कितना के कितना बाद पूछ रहा है तीन वर्ष बाद, तो इसका पावर कितना कर देंगे तीन कर देंगे। अब देखिए चार से कितना बार कट जाएगा पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, तो वन प्लस वन बटा पच्चीस, तो इसका एलसीएम लीजिएगा तो कितना हो जाएगा इकतीस हज़ार दो सौ पचास और गुना वन प्लस वन बटे पच्चीस, यानी कितना हो जाएगा छब्बीस बटे पच्चीस। छब्बीस बटे पच्चीस को कितना बार लिखने के लिए बोल रहा है तीन बार, तो छब्बीस बटे पच्चीस गुना छब्बीस बटे पच्चीस गुना छब्बीस बटे पच्चीस, ठीक है। भाग दीजिएगा तो कितना बार कटेगा बारह सौ पचास, कितना बार कटेगा बारह सौ पचास बार, ठीक है। फिर पच्चीस में ये बारह सौ कितना बार कटेगा पचास बार, फिर पच्चीस दूना पचास, अब गुना करिए छब्बीस गुना छब्बीस गुना छब्बीस और गुना दो, तो कितना हो जाएगा पैंतीस हज़ार एक सौ बावन, कितना हो जाएगा पैंतीस हज़ार एक सौ बावन, यानी ऑप्शन नंबर तीन इसका सही जवाब पैंतीस हज़ार एक सौ बावन इसकी जनसंख्या हो जाएगी। अगर वहीं क्वेश्चन में रहता तीन वर्ष पहले तो यहाँ क्या होता है गुना नहीं, यहाँ सिर्फ होता भागा में रहता, इकतीस हज़ार दो सौ पचास भागा में रहता कि तीन वर्ष पूर्व इसकी जनसंख्या क्या थी, तो यहाँ गुना नहीं, यहाँ भागा में रहता ये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है एक अर्धगोला टैंक का आंतरिक त्रिज्या दो पॉइंट आठ मीटर है, उसकी क्षमता लीटर में क्या है। अब देखिए यहाँ लीटर में क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। तो आर बराबर त्रिज्या बराबर कितना दिया हुआ दो पॉइंट आठ मीटर, कितना है दो पॉइंट आठ मीटर। इसको मीटर को हम लोग अगर सेंटीमीटर में कर देंगे तो कितना हो जाएगा दो सौ अस्सी सेंटीमीटर। सेंटीमीटर में बदलने के लिए कितना सौ से गुना करिएगा तो कितना हो जाएगा दो सौ अस्सी सेंटीमीटर। पूछ रहा कि अर्धगोला का आयतन क्या है, यानी उसकी क्षमता, यानी उसका आयतन निकालने के लिए बोल रहा है। तो अर्धगोला का आयतन क्या होता है टू बटा थ्री पाई आर क्यू, ठीक है।
अब देखिए टू बटे थ्री हो जाएगा, पाई का मान कितना हो जाएगा बाईस बटे सात, आर का मान कितना है दो सौ अस्सी, तो दो सौ अस्सी गुना दो सौ अस्सी गुना दो सौ अस्सी, ठीक है, तीन बार आर क्यूब है तो, तो कितना सात चौको अट्ठाईस, ये चालीस बार में कट जाएगा। अब अगर इसे गुना भागा करिएगा तो देखिएगा कितना गुना भागा करके आएगा, पैंतालीस हज़ार पैंतालीस डबल नाइन फोर सिक्स और सिक्स फाइव, ये आप लोग गुना कर लीजिएगा, ठीक है, इतना आ जाएगा सेंटीमीटर क्यूब में। लेकिन हम लोग को क्वेश्चन पूछ रहा है लीटर में, तो लीटर में क्वेश्चन पूछ रहा है तो इसे हम लोग एक हज़ार से भाग दे देंगे, तो एक हज़ार से भाग देंगे तो यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा, तीन अंक के बाद पॉइंट आ जाएगा, यानी कितना हो जाएगा पैंतालीस हज़ार नौ सौ चौरानवे लीटर, ठीक है, जो कि ऑप्शन में नहीं है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएंगे, इनमें से कोई नहीं, ठीक है, इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन नंबर चार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा किसी ताश की गड्डी में से स्याही का बादशाह बीबी एवं गुलाम खींचा जा चुका है और शेष को अच्छी तरह मिला दिया गया हो तो किसी एक ताश को खींचने पर इसके बादशाह आने की क्या संभावना है। अब देखिए ताश के पत्ती में टोटल पत्ती की संख्या कितनी होती है, बावन होती है, ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। अब देखिए स्याही का बादशाह बीवी एवं गुलाम खींचा जा चुका है तो टोटल पत्ती तीन पत्ती खींचे जा चुके हैं, तो बावन माइनस कितना हो जाएंगे तीन, यानी अब कितने बचे उनचास पत्ती बचे, ठीक है। अब देखिए चूंकि एक बादशाह एक बादशाह है जो कि पहले ही खींचा जा चुका है, कितने एक बादशाह पहले ही खींचा जा चुका है, तो टोटल पत्ती कितने खींचे जा चुके थे तीन, और तीन खींचे जा चुके हैं बावन में, तो टोटल प्रायिकता कितना हो जाएंगे तीन बटे उनचास, यानी ऑप्शन नंबर वन इसका सही जवाब हो जाएंगे तीन बटे उनचास, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है थीटा का मान प्राप्त करें यदि टू कॉस थ्री थीटा बराबर वन दिया हुआ है, तो देखिए कॉस थ्री थीटा बराबर, देखिए यहाँ दो गुना में है तो यहाँ क्या आ जाएगा भागा में, अगर दो को इधर करिएगा तो क्या हो जाएंगे भागा में, अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करिएगा तो यहाँ टू कॉस थ्री थीटा हो जाएंगे। अब देखिए कॉस थ्री थीटा बराबर कॉस सिक्सटी का मान, कॉस सिक्सटी का मान कितना होता है वन बाई टू, तो कितना हो जाएगा कॉस सिक्सटी, ठीक है। अब देखिए कॉस से कॉस क्या हो जाएंगे कैंसिल हो जाएंगे, तो कितना हो जाएंगे थ्री थीटा बराबर सिक्सटी, तो तीन से कितना बार काट जाएंगे बीस बार, बीस दिया साठ, यानी थीटा का मान कितना आया बीस डिग्री, यानी ऑप्शन नंबर इसका तीन सही जवाब है बीस डिग्री, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है जो कि रीजनिंग है, कह रहा सही गणितीय चिन्हों का प्रयोग कर प्रश्नों के उत्तर दें। पाँच चार आठ बारह है। अब देखिए पाँच चार, आठ और बारह है। बारह कैसे आए? तो देखिएगा, अगर पाँच में चार से गुना करेगा तो कितना हो जाएगा? बीस। बीस में से आठ घटाइएगा तो कितना हो जाएगा? बारह। यानी सबसे पहले गुना, उसके बाद माइनस करने के लिए बोल रहा है, ठीक है। उसके बाद कितना है? तीन, आठ, छः है। तो तीन गुना क्या हो जाएगा? आठ। और माइनस कितना हो जाएगा? छः। तो आठ तीन चौबीस, चौबीस माइनस छः अठारह आ चुका है। देखिएगा यहाँ बारह आया, फिर अठारह आया। तो ठीक उसी प्रकार से अगला केस में करेंगे तो कितना हो जाएंगे? आठ गुना छः और माइनस नौ। सबसे पहले गुना, उसके बाद माइनस, तो आठ छः अड़तालीस, अड़तालीस में से नौ जाएगा तो कितना होगा? उनचालीस। तो ऑप्शन नंबर चार इसका सही जवाब है, उनचालीस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। कारण निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएंगे? तो सबसे पहले क्वेश्चन लिख लीजिए, तीन है, बारह है, सोलह है, चौंसठ है और अड़सठ है, ठीक है। अब देखिए तीन में चार से गुना करिएगा तो कितना हो जाएंगे? बारह, और बारह में अगर चार जोड़ेंगे तो कितना हो जाएंगे? सोलह। यानी एक बार गुना चार हो रहा है, फिर उसके बाद प्लस चार ऐड कर रहे हैं, फिर सोलह में चार से गुना करिएगा तो चौंसठ, और चौंसठ में चार जोड़ेगा तो अड़सठ। तो गुना प्लस गुना प्लस, फिर उसके बाद क्या हो जाएंगे? गुना। तो अड़सठ में कितना से गुना करेंगे? चार से। तो अड़सठ में चार से गुना करिएगा तो कितना हो जाएंगे? ये हो जाएंगे आप लोग को दो सौ बहत्तर। तो ऑप्शन नंबर वन इसका सही जवाब हो जाएंगे दो सौ बहत्तर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कैमरे में सदैव रहता है, तो क्या रहता है? कैमरे में सदैव लेंस रहता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस प्रकार से मोम का संबंध गिरी से है वही संबंध दूध का निम्न में से किससे है? तो ये दही से है। किससे है? ये दही से है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है श्रृंखला का लूप चित्र ज्ञात करें। देखिए यहाँ एक तीर था, यहाँ कितना हो गया? तीन तीर, यानी इसमें दो ऐड और हो गए हैं। तो यहाँ देखिए यहाँ कितना तीर है? तीन और तीन छः, यानी इस इसके पहले इसमें दो ऐड हुए होंगे, तो इसके पहले कितना तीर होंगे? चार तीर होंगे। तो इसमें चार तीर देखिए ऑप्शन नंबर दो में है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है श्रृंखला का अगला चित्र क्या होगा? अब देखिए यहाँ बिंदु था, ये गोला है जो कि ये लाइन और ये लाइन, यानी दूसरा लाइन में चल गया। फिर देखिए दूसरा लाइन से फिर एक पीछे आ गया, यहाँ था जो कि एक पीछे आ गया, फिर इसमें दो लाइन फिर आगे गया तो यहाँ आ गया, दो लाइन यहाँ बढ़ा तो इस इस वाला एरो में आ गए, ठीक है। यानी बिंदु पहले दो स्थान आगे बढ़ता है और फिर एक स्थान पीछे हट जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ दो स्थान आगे बढ़ा तो एक स्थान पीछे हटेगा, तो ये कहाँ जाएंगे? ये यहाँ से कहाँ आ जाएंगे? इस वाला में आ जाएंगे। यानी देखिए ये गोला है जो कि इस वाला में आ जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही जवाब है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बिंदु है जो कि पहले दो स्थान आगे बढ़ा, दो स्थान आगे बढ़ा तो यहाँ आया, जो कि आगे फिगर में देखिए यहाँ दर्शाया गया है। फिर एक स्थान पीछे हटा तो यहाँ आया, फिर दो स्थान आगे बढ़ा तो यहाँ आया, फिर एक स्थान पीछे हटेगा तो फिगर इस तरह से आएंगे। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही जवाब है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
कारा असंगत चुनने के लिए बोल रहा, असंगत चुने। अब देखिए ये तीर हैं, ये तीर, ये तीर स्मॉल तीर हैं और स्टार, ये दोनों एक साइड दिशा में हैं। लेकिन यहाँ देखिएगा ये, ये वाले फिगर में ये तीर और ये स्टार हैं जो कि अलग अलग दिशा में हैं। बाकी सब फिगर में देखिए ये स्टार और ये तीर एक दिशा में है, ये स्टार, ये स्टार और ये तीर एक दिशा में, लेकिन ये, ये वाला फिगर में ये स्टार कटकुट और ये तीर जो कि एक अलग अलग दिशा में। तो ऑप्शन नंबर तीन इसका सही जवाब हो जाएंगे, जो कि ये असंगत है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन का रहा संबंध स्थापित करें। ठीक है, आप देखिए इस फिगर में है जो कि देखिए इस फिगर है प्रथम चित्र के, प्रथम चित्र के सभी मूल आकृतियां हैं जो कि अलग अलग होकर अगले चित्र में देखती हैं। ठीक है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, करा प्रश्न चिन्ह वाली आकृति किस उत्तर आकृति में निहित है। अब देखिए ये इस तरह से है, तो इसमें भी इस तरह से फिगर बन रहा है और यहाँ एक एरो है, तो देखिए यहाँ एक एरो है, यानी ऑप्शन नंबर वन इसका सही जवाब हो जाएंगे। ये देखिए यहाँ पे ये इस तरह से बन रहा है, लेकिन यहाँ पे एक लाइन नहीं है, तो ये होंगे नहीं, और ये सब फिगर तो मिलेंगे नहीं, तो ऑप्शन नंबर वन इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन का निम्न में से कौन सा लीप ईयर है। अब लीप ईयर जो चार से विभाजित हो जाए उसे लीप ईयर कहते हैं। तो देखिएगा चार में सत्रह सौ चार से भाग दीजिएगा तो ये पूरा पूरा विभाजित हो जाएगा। बाकी ये वाला में उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ पैंतालीस और उन्नीस सौ बिरासी ये लीप ईयर नहीं है, ये चार से पूरा पूरा कटेंगे नहीं, तो ऑप्शन नंबर दो इसका सही जवाब हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा विश्व विश्वविद्यालय आयोग का गठन किस वर्ष होगा, तो ये उन्नीस सौ चार में हुआ था, यहाँ होगा नहीं हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नमी योजना का कार्यकाल क्या था, तो नमी योजना का कार्यकाल उन्नीस सौ संतानवे से दो हज़ार दो ईस्वी था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक खगोलीय दूरी किनके बीच की दूरी है। एक खगोलीय दूरी पृथ्वी एवं सूर्य के बीच की दूरी है। ऑप्शन नंबर दो इसका सही जवाब है, पृथ्वी एवं सूर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शाइलॉक शेक्सपियर का किस रचना का पात्र है, तो ये मर्चेंट ऑफ वेनिस का पात्र है। ठीक है, और हेमलेट है जो कि ये शेक्सपियर का लिखा हुआ पुस्तक है। ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला ऑनलाइन समाचार पत्र कौन सा था, तो ये द न्यूज टुडे था, जो कि देश का पहला ऑनलाइन समाचार पत्र था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार का संवैधानिक प्रधान कौन होता है, तो ये राष्ट्रपति होते हैं। राष्ट्रपति होते हैं जो कि केंद्र सरकार का संवैधानिक प्रधान होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कंप्यूटर का समेकित चिप्स आईसी समानता किसका बना होता है, तो ये सिलिकॉन का बना होता है। सिलिकॉन का केमिकल फार्मूला एसआई होते हैं। ठीक है, और इसका ये चौदह नंबर पर आते हैं, ठीक है। इसका एटॉमिक नंबर कितना है? चौदह। बैंक दर वह दर है जिस पर रिजर्व बैंक ऋण देता है, तो ये वाणिज्यिक बैंक है। कौन है? ये वाणिज्यिक बैंक है जो कि जिस पर रिजर्व बैंक ऋण देता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सुहार्तो किस देश का राष्ट्र अध्यक्ष थे? तो ये इंडोनेशिया के राष्ट्र अध्यक्ष थे। तो देखिए air force Y group practice set number दस का हम लोग पचास क्वेश्चन सॉल्यूशन कर लिए। अगर ये वीडियो पसंद है तो एक लाइक कर दीजिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए।